हाई गाईज दिस इस प्रशान्त एंड यू आर वाचिंग निव इंडियन एरा तो फ्रेंड्स इस चेप्टर नाइन है जिसका नाम है कारवन कंपाउंड और इसका पार्ट 6 है तो फ्रेंड्स यह बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है सब्सक्राइब कर लिजिए हमारे यू तो चलिए फ्रेंड्स स्टाट करते हैं यह हमारा चेप्टर नाइन जिसका नाम है कारवन कंपाउंड और यह साइंस वन का पार्ट है फ्रेंड्स हम लोग देखने वाले इंक्लिवनिंग अल्ट टापिक्स विद बेसिक कंसेप्ट्स मैं हो प्रशान्त एंड यू आर से इंपॉर्टेंट है और अगर आप लोगोंने पार्ट फाइब नहीं वाच कि तो प्लीज उसे जरूर वाच कर लीजी तो अगर उसे वाच नहीं करेंगे तो यह सब कुछ आप लोगों कुछ भी समझ में आने वाला नहीं है यह चीज आप लोग अच्छे से हमेशा अप तो आई-सो मेरी जम में हम लोग देखते हैं आई-सो का मतलब जो होता है आई-सो ठीक है आई-सो आई-सो का मतलब होता है सेम यह फिर सिमिलर तो आई-सो का मतलब सिमिलर होता है जो मेरी जम होता है मेरी जम का मतलब स्ट्रक्चर ठीक है तो इसका मतलब होता है स्ट्रक्च रहे गए ठीक है तो आई समयलियमे मेड़ों को समझ गया होगा आइस कुछ मतलब से मेरे इस मेसीども इस इसको मोननेवाला या फिर जिस इचन्ट रहने वाली तो इसमेरी आइए वह रहा है और ईसका इसमेठारी दॉह स्थ्यक्यर्मिट्वा और जो इस का मतलव है c4 तो इसके पहले पार्ट 5 में आप लोग को टेबल दी थी तो उपलोंको पता होना चाहिए कि चार करबन वाला जिसमें 4 कारबन होते हैं चार कर्बन वाले को हम लोग बोलते हैं भी यानि ब्यूटेन और कर्बन कर्बन की बीच में सिंगल बॉंड है इसलिए हम लोग इसको ब्यूटेन बोलेंगे ठीक है तो अब यहां से पता चल जाएगा कि बस आप लोगों को Carbon के नंबर से मतलब होना चाहिए और Carbon Carbon की बीच में कितने Bond है उससे बस हो गया तो इसका नाम होगा Butane इसका नाम Butane क्योंकि इसके पास 4 कारवन है ठीक है तो यह Butane का structure यहां पर बना हुआ है तो पहला तो हम लोग स्ट्रेट बनाते हैं इस्ट्रेट चैन चैन का मतलब होता है सीधे एकदम सीधे यहां पर सीधा चैन एक टो यह को यह एक होगा देते तो भी हमारा C4H10 ही create होता है तो यहां पर जो carbon था उसको हम लोग ने यहां पर लगा दिया है देखो इस second carbon पर तो यहां पर क्या बन गया है देखो यहां पर एक branch वाला हमारा chain बन गया ठीक है तो अब यह प्रोपेन है इसका नाम प्रोपेन होगा और टू पर मिथाइल लग आप उसको देख लीजिए और सब इससे concept मतलब कुछ भी आपको उसमें सीखना नहीं पड़ेगा पढ़ना नहीं पड़ेगा बस दो तीन चीज़ें आपको याद रखनी पड़ी कि और आई पैक नेमिक आप इजली कर सकते हो तो यहां पर यहां पर यहां पर यहीं तीन कर दूसरा वाला branch chain हो गया ठीक है तो ऐसे आप लोग समझ सकते हैं आई सो मेरे जम को फिर नेक्स वाला हम लोग थोड़ा से देख लेते हैं साइक्लो यानि की कुछ साइक्लिक चीज़ें तो इसकी पहले वाले पार्ट फाइब में मैंने आप लोग बताया था कि च्छाय कार साइक्लोन वर्ड होता है एंग्लिश का उससाइक्लोन वर्ड से बना है साइक्लो तो अब यह हैक्सेन हैं लेकिन साइक्लोके कर देंगें यहां पर हटुछन कर देंगे यहां पर देखा पूरे हडोजन कार दिया देकोब एसimme की πुल दूद बन पर इस करभबन के लिए और यहां पर बनेंगे जिससे हर और चार चार बॉंड क्रीट हो जाता है तो ऐसे यहां पर जो हाइटरोजन हम लोग फिल कर देंगे तो यहाँ पर cyclohexane बन जाएगा ठीक है फ्रेंड्स तो सबसे बेसिक था और इसके अंगले स्लाइड में हम लोग चलते हैं जिसमें हम लोग different different types के hydrocarbons के बारे में पढ़ेंगे ठीक है इसके पहले हम लोग ने सिर्फ hydrocarbon का क्या होगा सिर्फ हो अलकें ठीक है और अगर कर्बन करवन के बीच में double bond या फिर triple bond होता है तो वह अंसे च्रीट कर्बन के straighten में ही बनने वाले सी इसे सीधा इस्ट्रेट में कि हव्याद कोई यहां पर कोई यहां भी branching काड़ी नहीं बनटी बीऄ अलग कोई कार्बन की यहां पर branching नहीं होगी तो पहला वाला देखो这个 newरtle ये हरु गरमने data को सा आता है और इसका नाम होता है और यह दोनों अंतर आते हैं और जो अलकेन होता है वह आता है है saturated के अंदर यह चीज़ को हमेसा याद रखना है चलते हैं हम लोग फ्रेंट्स नेक्स्ट वाल स्लैड में जो कि सबसे important है तो उसको भी समझ लेते हैं इसमें हम लोग समझेंगे ब्रांच डवाला यानि की कर्बन कर्बन की बीच में सिर्फ और सिर्फ सिंगल बॉंड ही है कर्बन कर्बन की बीच में यहां पर भी सिंगल है यहां पर भी सिंगल है तो कर्बन कर्बन की बीच में इसमें सिंगल बॉंड है और जब कर्बन की बीच में सिंगल बॉंड होता है तो वह अलकेन होता है और अच्छे से मैं आपको बताऊंगा की नेमिंग कैसे करते हैं तो यह डबल बॉंड है इसलिए अंदर आता है चलते हैं हम लोग नेक्स टॉल स्लेड में नेक्स टॉल स्लेड में हम लोग कारबन रिंग के बारे में समझेंगे रिंग का मतलब आप लोग समझते होगे कि साइकल के फॉर्म में ऐसा कुछ रिंग ठीक है तो इसमें कार्बन की रिंग बनती है और कर्बन की रिंग च्छै कारबनों के साथ बनती है और six कर्बन से जो भी बनता है उसको बोलते हैं यानि कि उसमें हैक्जेन तो फिक्स आने वाला है पर हैजेन a and e last में कब आएगा जब कर्ब जोकि पेंटेन होता है पेंटेन का मतलब है five carbon यानि कि carbon carbon के यहां पर ऐसे five times बनेंगे five carbon सिआहां पे आने वाले और इसको अगर cycle के form में कर देते हैं तो पुछ ऐसा create हो जाता है जिसको हम लोग बोलेंगे आपको मीथेन बोलते हैं यह चीज आपको हमेसा याद रखनी है और यहां पर देखिए फिरेंट्स डबल बॉंड जब आता है डबल बॉंड तो यही चीज बन जाएगी साइकलो हैग्जीन यहां पर साइकलो हैग्जेन है क्योंकि अलकेन यानी लास्ट में रहता है यानी व आइन का मतलब होता है त्रिपल वांड तो यहां पर अलकाइन का एक्जामपल नहीं है सिर्फ आप लोग अलकीन से समझ दीजिए अलकीन यानी कि यहां पर अप्छायकारबन से तो इसका नाम हो जाएगा हैग्जीन ठीक है अलक के जगह में हम लोग हैग्स लगा देंगे और इनी जो सफिक्स है वो फिक्स रहेगा ही रहेगा ठीक है तो ना इसका नेमिंग हो जाएगी साइकलो हैग्जीन क्योंकि साइकल के फॉर्म में है ठीक है तो यह चीज़ आपको समझ गई होगी बहुत बेस्ट तरीके से अगर नहीं समझती है तो वीडियो को फिर से बाद आपको नई नहीं अपडेट मिलती रहेंगी और इसके बाद में जल्दी ही अपना नेक्स टॉला पार्ट अप्लोड कर दूंगा जिसमें कि हम लोग सीखने वाले हैं बहुत कुछ नया जैसे कि फंक्शनल ग्रूप क्या होता है हेटरो एटम्स क्या होता है कैसे उनक आपको समझ गई तो सबसे बेस्ट आप समझ सकते हैं ठीक है तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स में फेस्बूक वाटसप और इंस्टाग्राम में और हमें फॉलो कर लीजिए फेस्बूक पर नीचे लिंक के डिस्क्रिप्शन मतल जो ही है वहाँ पर क्लिक करके आप फॉलो कर सकते हैं तब तक के लिए बाई